नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, हम सबकी हमेशा से यही चाह रही है कि हम अच्छा गाएँ और अच्छा बजाएँ। गा तो हम सभी लेते हैं, कुछ सुन के, रेडियो पे सुन के, पर बजाना, इसके लिए हमें खास मार्गदर्शन की ज़रूरत होती है। और अगर प्रॉपर मार्गदर्शन, अगर प्रॉपर हमें गाइडेंस नहीं मिले तो हम कोई भी गाना किसी भी वाद्य पर पेश नहीं कर सकते। इसी को ध्यान में रखते हुए श्रुति गुंजन ने एक नया उपक्रम इस बार स्टार्ट किया है, वो है SINGING SITAR Tutorial। इस SINGING SITAR Tutorial में हम सभी को सितार पर हिंदी गाने किस तरह बजाएँ, उनके नोटेशंस, इन सभी का इन सभी की हमें जानकारी मिलने वाली है और वो सभी जानकारी हमें देने वाले हैं प्रसिद्ध सितार और सुरबहार वादक श्री चंद्रशेखर जी। नमस्ते चंद्रशेखर जी।
नमस्ते नमस्ते।
गुरुजी, हम सभी स्टूडेंट्स आपके यहाँ सीखते हैं या तो कहीं और सीखते हैं, पर हमेशा हमें यही दुविधा रहती है कि हम सितार पर या किसी अन्य वाद्य पर गाना किस तरह बजाएँ और किस तरह से उसके नोटेशंस फाइंड आउट करें। इन सब की जानकारी आपके इस SINGING SITAR Tutorials में हमें मिलने वाली है और इसका सभी को लाभ होने वाला है, तो इस बारे में आप कुछ बताएँ।
चालीस साल से ज़्यादा मैं सिखा रहा हूँ। मैंने ये देखा हूँ कि इस सिलसिले में गाइडेंस से ज़्यादा मिसगाइडेंस बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो मैंने ये सोचा कि मेरे तरफ से जितना बने उतना मैं लोगों को गाइड करूँ। और पट्टी मतलब स्केल, उसका टेंपो और स्पेशली सितार पर कौन सी जगह से मतलब कौन से पट्टी से शुरू किया जाए, इसका आइडिया लोगों को नहीं होता है। और सबको ये एक गलतफहमी है अपने यहाँ कि हमको राग बहुत मुश्किल लगते हैं, चलो गाने सीखते हैं। इनफैक्ट गाने सीखना या गाने सिखाना भी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन वो मुश्किल को हम लोग अच्छे से अगर हैंडल करें तो सिस्टमेटिकली हैंडल करें तो वो मुश्किल मुश्किल नहीं रहता है। तो मेरा प्रयास ये रहेगा कि स्टूडेंट्स को इस तरह बताया जाए कि जो प्रॉपर उनको आइडिया आए कि इस सब्जेक्ट में गाने बजाना, इस सब्जेक्ट में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, खास करके सितार स्टूडेंट्स को।
और इन जनरल गाने का अंडरस्टैंडिंग भी इसने मतलब म्यूज़िक का अंडरस्टैंडिंग भी इसने ज़रूरी है। न न कि बहुत क्लासिकल का गाढ़ा नॉलेज होना चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है, लेकिन स्वर ज्ञान, ताल ताल ज्ञान की ज़रूरत हमेशा ही आ, कोई भी संगीत के लिए होता है, चाहे वो लोक संगीत हो या कुछ भी हो। और एक अपना परसेप्शन होता है, वो भी ज़रूरी होता है। तो ये सब बातों को मैं लोगों के साथ शेयर करूँगा।
तो गुरुजी, आपने आपके सभी स्टूडेंट्स को लेकर इस श्रृंखला को हम ट्यूटोरियल का आप मार्गदर्शन दे रहे हैं, तो आपने किस तरह यह मैनेज किया है और किस तरह गानों का सिलेक्शन हुआ है?
गाने का सिलेक्शन तो जो अपने को गाना अच्छा लगता है वो हम लोग ज़्यादा ठीक से या ज़्यादा इंटरेस्ट लेके बजाते हैं। तो सबको यही बताया गया है कि तुमको कौन सा गाना चाहिए वो आप सिलेक्ट करो, और जो भी उन्होंने सिलेक्ट किया वो दिया है। और कुछ गाने हमने लोगों को पूछा जाता है कि कौन सा गाना चाहिए, तो नहीं नहीं आप बोलो, जैसे आप बोलो। तो फिर कुछ स्टूडेंट्स को हमने गाने सिलेक्ट करके दिए हैं। गाने पॉपुलर ही ही है, सब सब पॉपुलर गाने ही है। और ये भी देखा है कि उनको बजाने में आसानी हो। जो एडवांस्ड स्टूडेंट है उनके लिए एडवांस्ड गाने भी है इसमें, लेकिन अभी ज़्यादा बात न करते हुए हम लोग ये ट्यूटोरियल जल्दी शुरू करेंगे और आपको आइडिया आ जाएगा। जब आप ये कार्यक्रम देखेंगे तो कागज़ मतलब नोट करने के लिए कुछ नोटबुक या अपना वाद्य लेकर ही बैठे, ये रिक्वेस्ट है। Thank you,
तो दोस्तों, जिस तरह हमें इस ट्यूटोरियल का लाभ मिलने वाला है, आप भी इसका लाभ उठाइए। मिलते हैं हमारे SINGING SITAR Tutorial में। धन्यवाद।
धन्यवाद।